Hello Fujoshis, welcome back to my channel Fujoshi World. आज मैं आपके लिए Chinese BL drama Blue Canvas Of Youthful Days का एपिसोड थर्ड लेकर आई हूँ। अगर अभी तक आपने बाकी के एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, please do check it out. So without further ado let's get into the video. पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि यंग टैन का चेकअप कराने के लिए उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है, जहां डॉक्टर उसे एक सुनने की मशीन देते हैं। यंग टैन को उसे ब्रदर बुलाने को कहता है। टैन थोड़ी सी कोशिश करने के बाद यंग को ब्रदर कहकर बुलाने में कामयाब हो जाता है और उसे thank you कहते हैं। यंग खुशी के मारे टैन को गले लगा लेता है। टैन अपने घर वापस आता है और यंग के बारे में सोच सोच कर मुस्कुराते रहता है। अगले दिन यंग सभी स्टूडेंट्स को टेस्ट का रिजल्ट सुनाता है। सभी के नंबर्स के अनुसार उन्हें क्लास ए, बी और सी में रखा जाता है। जिनके ज़्यादा मार्क्स आते हैं वो क्लास ए और बी में जाते हैं और जिनका सबसे कम मार्क्स आते हैं और जिन्हें और मेहनत की ज़रूरत होती है वो क्लास सी में जाते हैं। यंग किन और लू को साइड में ले जाकर पूछता है कि क्या वो लोग फिर से टेस्ट देना चाहते हैं। किन मना कर देता है क्योंकि उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो कौन से क्लास में है। लू से पूछने पर लू भी कहता है कि वो भी किन के साथ उसी के क्लास में रहना चाहता है, वो उसके साथ ही आगे प्रोग्रेस करना चाहता है। उनकी बातें सुनकर यंग उनको क्लास सी में कमज़ोर बच्चों के साथ जानबूझकर रखने का फैसला करता है ताकि उन्हें देखकर सभी बच्चे मोटिवेट हों। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि लू वेई जियाओ को शूज ला कर देता है जो उसने उसे देने के लिए प्रॉमिस किया था और उनके बीच की जितनी भी लड़ाइयाँ और गलतफहमी थी उसे ख़त्म करता है। वेई जियाओ शूज देखकर बहुत खुश हो जाता है। उसके बाद लू किन के पास जाता है जो पास में ही पेंटिंग कर रहा था और ये सारी चीज़ें देख रहा था। किन लू से कहता है कि पेंटर से ज़्यादा तो उसे जूते बेचने वाला काम ज़्यादा सूट कर रहा है, जिस पर लू पूछता है कि क्या वो उससे गुस्सा है। वो तो बस उनके बीच की लड़ाई ख़त्म कर रहा था, उसे वैसे भी वो शूज़ पसंद नहीं थे। वो उस शूज़ को वेई जियाओ को दे या फिर फेंक दे, उसके लिए एक ही बात है। ब्रेक के बाद यंग सभी स्टूडेंट्स को वो सारी पेंटिंग्स दिखाता है जो उन लोगों ने टेस्ट में बनाया था। यंग सभी स्टूडेंट्स को वेई जियाओ की पेंटिंग में जो जो कमियां होती है वो बता रहा होता है। उसी वक्त लू किन को अभी भी मुंह फुलाता देख एक पेपर में सॉरी ड्रॉ करके किन को दिखाता है, जिसे देखकर किन को हंसी आ जाती है। पर वेई जियाओ को ये गलतफहमी हो जाती है कि वो दोनों उस पर हंस रहे हैं। ऊपर से वेई जियाओ के दोस्त भी उसे भड़काने लगते हैं। वो लोग किन और लू को सबक सिखाने का एक प्लान बनाते हैं। वेई जियाओ का दोस्त उन दोनों को चीटिंग के इल्ज़ाम में फंसाने की साजिश रचता है। उसी रात वेई जियाओ चोरी छुपे स्टूडियो पहुंचता है और अगले दिन टेस्ट में जिस स्टिल लाइफ टेबल की पेंटिंग बनानी होती है उसकी फ़ोटो खींचता है। गलती से वहां से निकलते वक्त वो टेबल ख़राब हो जाती है और वेई जियाओ की चाबी वहीं गिर जाती है।
अगले दिन क्लास ए और क्लास सी के स्टूडेंट्स का टेस्ट एक ही साथ होता है। जब स्टूडेंट्स वहाँ पहुँचते हैं तो स्टिल लाइफ टेबल का सारा सामान बिखरा हुआ देख वो लोग दंग रह जाते हैं। उन्हें शक होता है कि शायद क्लास सी के स्टूडेंट्स ने ये किया है ताकि वो लोग टेस्ट देने से बच जाएं। वो लोग जल्दी से एक नए लाइफ टेबल का इंतजाम करते हैं और टेस्ट देने बैठ जाते हैं। तभी वे जियाओ को वहाँ पर अपनी चाबी गिरी हुई दिखती है। वो सबकी नज़रों से बचाकर अपनी चाबी उठाकर पॉकेट में रख लेता है, पर लू और किन की नज़र उस पर पड़ ही जाती है। वो लोग उसे चाबी उठाते हुए देख लेते हैं। टेस्ट के दौरान क्लास ए के स्टूडेंट्स क्लास सी से बहुत रूखा बर्ताव करते हैं और उनसे कहीं दूर जाकर बैठने को कहते हैं। किन और लू को भी टेस्ट देता देख क्लास ए के कुछ स्टूडेंट्स आपस में बात करते हैं कि उन्हें भी उनके साथ टेस्ट देने की क्या ज़रूरत है, वैसे भी क्लास सी के स्टूडेंट्स किसी काम के नहीं हैं। ये सुनकर किन को गुस्सा आ जाता है और वो सभी से कहता है कि क्लास ए के स्टूडेंट सिर्फ स्टिल लाइफ टेबल को ही ड्रॉ कर सकते हैं और कुछ नहीं। इस पर क्लास ए की मॉनिटर सन किन के पास आती है और कहती है कि उनके क्लास के स्टूडेंट्स ने लाइफ टेबल ख़राब नहीं किया है, इसलिए उसे उन पर गुस्सा उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है। किन का साथ देते हुए लू सन से कहता है कि वो उनमें भेदभाव करने वाली कौन होती है जब टीचर ने ही उन्हें साथ में टेस्ट देने को कहा है। सन अभी भी स्टिल लाइफ टेबल को ख़राब करने का इल्ज़ाम क्लास सी के ही स्टूडेंट्स पर लगाती है, इसलिए किन उसके सामने एक शर्त रखता है कि वो अपने क्लास की तरफ से स्टिल लाइफ टेबल की पेंटिंग ड्रॉ करेगा। अगर टेस्ट में उसके मार्क्स सन से ज़्यादा आएंगे तो सन को पूरे क्लास सी के स्टूडेंट से माफ़ी मांगनी होगी। सन इस शर्त को मान जाती है और कहती कि अगर किन हारेगा तो क्लास सी के सभी स्टूडेंट्स को उसके क्लास के स्टूडेंट से माफ़ी मांगनी होगी। सभी लोग टेस्ट देने लग जाते हैं। कुछ ही समय में किन ने आधी स्केच कर भी ली होती है। ये देखकर सभी स्टूडेंट्स उससे काफ़ी इम्प्रेस होते हैं। एक फीमेल टीचर यंग से पूछती है कि क्या लू और किन वही स्टूडेंट है जिसे उसने क्लास सी में जानबूझकर रखा है। यंग कहता है कि उसने वहाँ रखा नहीं है, पर उनकी वजह से क्लास ए के स्टूडेंट थोड़े कम एरोगेंट होना सीख जाएंगे। टेस्ट खत्म होने के बाद लू और किन वेई जियाओ से बात करने जाते हैं कि उन्हें पता है कि आज का सारा किया धरा उसी का है। उन्होंने उसे चाबी छुपाते हुए देख लिया था। वो वेई जियाओ को आगे से कोई और प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए मना करते और कहते कि अब से उनका हिसाब बराबर हुआ। वेई जियाओ उनकी बात मानकर वहाँ से चला जाता है। उसके बाद लू को आगे की क्लास अटेंड करने का मन नहीं होता, इसलिए वो किन को जू चलकर एनिमल्स को ड्रॉ करने को कहता है। दोनों जू जाते हैं। किन जिराफ की स्केचेस बनाता है जबकि लू उनकी फ़ोटोज़ लेने लगता है। ये देखकर किन लू से पूछता है कि क्या उसने स्केचिंग छोड़कर फोटोग्राफर बनने का फैसला किया है। लू किन के भी कुछ तस्वीरें खींचता है। उसके बाद वो लोग जू घूमते हैं, एक दूसरे से बहुत सारी बातें करते हैं और पूरा दिन एंजॉय करते हैं।
दूसरी तरफ टैन अपने फ़ोन में वीडियो की हेल्प से बोलना सीख रहा होता है। तभी किन उसके पास आता और दादाजी के बारे में पूछता है। आज उसने जू में जितने भी स्केच बनाए थे वो टैन को उसे दिखाता है। टैन धीरे धीरे किन के सामने बोलने की कोशिश करता है, पर किन स्केचेस की फ़ोटोज़ लेने में बिजी होता है, इसलिए वो उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता है। उसका तो इस बात पर भी ध्यान नहीं जाता है कि टैन कुछ बोल रहा है। टैन किन से गुस्सा हो जाता है और उसे बाय बोलकर वहाँ से चला जाता है। टैन यंग के घर आता है। यंग टैन के लिए कुछ खाने के लिए लाता है और पूछता है कि उसे सुनने की मशीन की पहनने की आदत हो गई है ना। टैन का मूड अभी भी ठीक नहीं होता, इसलिए वो यंग के बातों का जवाब नहीं देता है। यंग समझ जाता है कि टैन को अभी भी इस बात की टेंशन है कि वो अभी तक ठीक से बोलना नहीं सीखा है। यंग टैन से कहता है कि अगर वो उससे बातें नहीं करेगा तो वो ये समझेगा कि टैन उसे इग्नोर कर रहा है, तो फिर वो उससे गुस्सा हो जाएगा। टैन बड़ी मुश्किल से यंग को I like you कहता है। ये सुनकर यंग हंसने लगता है और टैन से पूछता है कि उसने ये सब कहाँ से सीखा, क्या वो किसी से अपने प्यार का इजहार करने वाला है। यंग वहाँ से जाने लगता है कि टैन उसे रोक लेता है। कहीं ना कहीं यंग भी समझ रहा होता है कि टैन क्या कहना चाह रहा, पर वो इस वक्त इस हालत में नहीं है कि टैन के फीलिंग्स को अपना सके। वो टैन के लिए कुछ और बुक्स खरीदने को कहता है जिससे वो बोलने की प्रैक्टिस कर सकेगा। टैन आगे कुछ भी नहीं कहता है। उसके बाद दोनों बाहर घूमने जाते हैं। टैन तालाब में मछलियों को खाना खिला रहा होता है। ये देखकर यंग मुस्कुराने लगता है। टैन उससे पूछता है कि वो क्यों मुस्कुरा रहा है। यंग कहता है कि टैन बिल्कुल गोल्ड फिश की तरह दिख रहा है, उनकी तरह उसकी भी बड़ी बड़ी आंखें हैं और वो भी चबी है। जिस पर टैन कहता है कि वो गोल्ड फिश की तरह नहीं दिखता है। इतना कहकर वो यंग से मुंह फुला लेता है। दूसरी तरफ किन के दादाजी न्यूज़ देख रहे होते हैं जिसमें ये बताया जाता है कि आज उनके शहर में बहुत तेज़ बर्फ़बारी होगी और बहुत ठंड पड़ेगी। कुछ ही देर में बर्फ़ पड़ने भी लगती है। यंग टैन को घर तक छोड़कर वापस चला जाता है। किन छत पर से उन्हें देख लेता है। वो टेन पर एक छोटा सा स्टोन फेंकता है और इशारे से उसे ऊपर बुलाता है। किन टैन से कहता है कि आज दादाजी उससे पूछ रहे थे कि क्या वो यंग के साथ डेट पर गया है, आखिर उन दोनों के बीच क्या चल रहा है। टैन कहता है कि यंग उसके साथ बहुत अच्छा बर्ताव करता है, वो उसे पसंद करता है, पर शायद यंग को वो पसंद नहीं है। टैन इशारे से कहता है कि उसे लाइफ में एक ऐसा इंसान चाहिए जो उसकी परवाह करे, उसकी सुने और सिर्फ उससे प्यार करे। ये सुनकर किन कहता है कि उसकी पसंद कितनी आइडल टाइप है, पर उसके पास ऐसा कोई इंसान नहीं है जो उसकी परवाह करता है। किन भले ये कहता है, पर उस वक्त उसके जहन में सिर्फ एक चेहरा याद आता है और वो चेहरा लू का होता है। इधर लू की हालत भी सेम होती है। वो भी इस वक्त किन के बारे में ही सोच रहा होता है और अपने लैपटॉप में उसकी तस्वीरें देखता है जो आज उसने खींची थी।
अगले दिन दोनों साथ में स्टूडियो जाते हैं। कल जो उनका मंथली टेस्ट हुआ था उसके रिजल्ट आ चुके होते हैं। इस टेस्ट में किन फर्स्ट आता है, यानी कि शन वो शर्त हार चुकी होती है। लोग आपस में बात करते हैं कि क्या सन सच में किन से माफ़ी मांगेगी। इधर यंग के कहने पर लू और किन स्टोर रूम में कुछ सामान लेने जाते हैं। लू किन से कहता है कि उसे नहीं पता था किन जो हमेशा शांत रहता है वो आज अपना टैलेंट इस तरह लोगों को दिखाएगा और क्लास ए के स्टूडेंट्स को क्रश कर देगा। कहीं वो सच में क्लास ए की मॉनिटर सन से नाराज़ तो नहीं है। किन कहता है कि भले उसका गुस्सा खराब है पर वो किसी से नाराज़ नहीं है। इस पर लू कहता है कि अगर ऐसी बात है तो वो हर बार वेई जियाओ से क्यों लड़ बैठता है। टिन का कहना होता है कि सन वेई जियाओ से अलग है। वेई जियाओ अकल में कम है, अगर वो उससे बहस भी करेगा तो उनकी लड़ाई हो सकती है। वो कुछ ही समय के लिए इस स्टूडियो में है, वो यंग के लिए कोई मुसीबत नहीं लाना चाहता। तभी अचानक लू के पेट में फिर से दर्द होने लगता है। किन बाहर किसी को बुलाने जाता है पर दरवाज़ा जाम होने की वजह से उससे खुलता ही नहीं है। दूसरी तरफ शन किन से और उसके क्लास ए से माफ़ी मांगने उसके क्लास में आती है। वो वे जियाओ से पूछती है कि किन कहाँ है। वे जियाओ उसे बताता है कि वो यंग के काम में बिजी है। वे जियाओ शन को इम्प्रेस करने के लिए कहता है कि शायद हो सकता है कि उन्हीं के ग्रुप के किसी स्टूडेंट ने वो गलती की होगी। वैसे भी अगर किन यहाँ होता तो वो उसे माफ़ी मांगने नहीं देता। ये सुनकर शन को अच्छा लगता है और वो वे जियाओ से उसका नाम पूछती है। वो वे जियाओ से कहती है कि अगर किन वापस आए तो वो उसे बता दे कि सन उससे माफ़ी मांगने आई थी, वो शर्त हारी है तो वो माफ़ी ज़रूर मांगेगी। इतना कहकर शन वहाँ से चली जाती है। वे जियाओ की शक्ल बता रही होती है कि वो शन को पसंद करने लगा है। वे जियाओ का दोस्त वहाँ आता है, उसे लगता है कि शायद सन यहाँ कोई परेशानी क्रिएट करने आई थी, जिस पर वे जियाओ कहता है कि सन यहाँ कोई परेशानी क्रिएट करने नहीं आई थी, बल्कि वो तो उसकी फ्यूचर में होने वाली भाभी है। इधर किन लू को बेटर फील कराने के लिए उसके पेट को रब करने लगता है। किन के इतने करीब आने से लू को अजीब फील होता है, जबकि किन को देखकर ऐसा लगता है जैसे वो इस मोमेंट को एंजॉय कर रहा है। किन लू से कहता है कि उसका पेट सच में बहुत वीक है। कहते हैं कि पेट किसी भी इंसान के इमोशंस बताते हैं, पर वो तो उसे हमेशा खुश नजर आता है। तभी वेई जियाओ स्टोर रूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर आ जाता है और यहीं पर यह एपिसोड ख़त्म होता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो बहुत जल्द मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। Till then bye bye.